Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, यदि आप जीके पढ़ना पसंद करते हो तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग सवाल पूछूंगी और उसके साथ में जवाब भी बताऊंगी। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी को भी दबा लें, क्योंकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए इस वीडियो को अब शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके पिछले वीडियो में पूछा गया सवाल था, बताओ एक plus zero plus zero minus एक प्लस एक कितना होगा। तो इसका सही जवाब देने वाले हैं जितेंद्र, अशरफ, विवेक, आशा, सचिन, सत्या, संदीप, मदन, गणेश, धीरेन्द्र, सरोज गेमिंग। दोस्तों, इनको हमारे चैनल की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। सवाल नंबर फर्स्ट है, भारत में जब पहला हवाई जहाज उड़ाया गया था तो वह कितनी ऊंचाई तक उड़ा था? सही जवाब पंद्रह सौ फीट तक। सवाल नंबर दो, किस देश के लोग एक ही दिन में पंद्रह करोड़ की चाय पी लेते हैं? सही जवाब हो जाएगा इंग्लैंड देश के। सवाल नंबर तीन है, क्या आपको पता है कि मनुष्य के मरने के बाद शरीर में कितने तरह के बदलाव आ जाते हैं? दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, तो इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना। सही जवाब सात तरह के। सवाल नंबर चार है, ऐसा कौन सा देश है जहां पर प्लास्टिक का प्रयोग करने पर आप जेल जा सकते हैं? सही जवाब हो जाएगा इजराइल देश में। सवाल नंबर पाँच है, भारत में कितने प्रतिशत लोग हैं जो बिना टिकट के ट्रेन में सफर करते हैं? सही जवाब लगभग तीस से चालीस प्रतिशत। सवाल नंबर छह है, क्या आप जानते हैं कि फांसी के बाद मुजरिम के शव के साथ क्या होता है? दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पोस्टमार्टम होता है। सवाल नंबर सात है, ऐसा कौन सा फल है जिसे खाने के बाद हमें हर चीज दुगनी दिखाई देती है? सही जवाब हो जाएगा मेहनत का फल। सवाल नंबर आठ है, क्या सच में मछलियों को भी प्यास लगती है?
सही जवाब हाँ बिल्कुल लगती है। सवाल नंबर नौ है, अगर कोई आदमी डीजल पी ले तो क्या हो सकता है? सही जवाब लीवर खराब हो सकती है। सवाल नंबर दस है, उस धनुष का नाम बताइए जिसका प्रयोग भगवान राम ने सीता स्वयंवर में किया था। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। कमेंट करने से पहले हैशटैग gk study adda लिखने के बाद अपना जवाब लिखना है, तभी आपका नाम लिया जाएगा अगले वीडियो में। सवाल नंबर ग्यारह है, मुस्लिम लोग ज़्यादातर कुर्ता पजामा ही क्यों पहनते हैं? दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, तो इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पुरानी परंपरा के कारण। सवाल नंबर बारह है, भारत का एकमात्र ऐसा कौन सा देश था जिसे फांसी पर लटका दिया गया था? सही जवाब हो जाएगा भूपेंद्र नाथ राजखोवा। सवाल नंबर तेरह है, वह कौन सा जानवर है जो पैदा होने के बाद लगातार दो महीने तक सोता रहता है? सही जवाब हो जाएगा भालू। सवाल नंबर चौदह है, क्या सच में इंसान के मरने के बाद भी आत्मा जीवित रहती है? सही जवाब हो जाएगा आत्मा कभी नहीं मरती, सिर्फ शरीर त्याग देती हैं। सवाल नंबर पंद्रह है, ज़्यादातर सेल्फी लेते समय लोग दो उंगली क्यों दिखाते हैं? सही जवाब बस एंजॉय के लिए। सवाल नंबर सोलह है, ऐसा कौन सा शब्द है जो एक जानवर का नाम भी है, एक हथियार का भी नाम है? सही जवाब हो जाएगा घोड़ा। सवाल नंबर सत्रह है, वह क्या है जिसे सुनकर लोग वाह वाह कहते हैं और देखकर भगाने लगते हैं? सही जवाब हो जाएगा शेर यानी कि शायरी। सवाल नंबर अठारह है, किस देश में सबसे ज़्यादा पुलिस रहते हैं?
सही जवाब हो जाएगा अमेरिका में। सवाल नंबर उन्नीस है, भारत के किस राज्य में नशा करना जुर्म माना जाता है? दोस्तों आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सही जवाब हो जाएगा केरल में। सवाल नंबर बीस है, सड़कों पर जेब्रा क्रॉसिंग क्यों बनाई जाती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पैदल जाने वालों के लिए। सवाल नंबर इक्कीस है, ऐसा कौन सा जानवर है जो कभी भी बोल नहीं सकता है? दोस्तों मैंने आपको बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा है तो आपको इसका आंसर जरूर पता होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा जिराफ। सवाल नंबर बाईस है, भारत के किस राज्य में रावण का मंदिर स्थित है? दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग कौन सा क्वेश्चन लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा राजस्थान। सवाल नंबर तेईस है, हनुमान ने अशोक वाटिका में सीता को किस वृक्ष के नीचे बैठा देखा था? सही जवाब हो जाएगा सिसपा वृक्ष के नीचे। सवाल नंबर चौबीस है, जय हिंद का नारा भारत के किस महान व्यक्ति ने दिया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने। सवाल नंबर पच्चीस है, दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। मान लो एक आदमी ने नसबंदी करवा ली जिसके बावजूद बावजूद भी उसकी पत्नी को बच्चा पैदा हो गया, तो बच्चे का बाप कौन होगा? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो, हो जाएगा। तो दोस्तों कैंडिडेट ने जवाब दिया, सर उन्नीस सौ बयासी में एक ऐसा ही केस सामने आया था जिसमें कोर्ट ने जवाब दिया था कि बायोलॉजिकल रूप से उस बच्चे का बाप भले ही ना हो, लेकिन कानूनी रूप से बच्चे का बाप वही होगा जिससे कि उस बच्चे के भविष्य पर कोई बुरा प्रभाव ना पड़े। ये हमारे देश का कानून है। तो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है, उस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।